एक ऐसा किरियेचर जिसका आधा सरीर एक सुन्दर लर्की और आधा सरीर मचली जैसा होता है इस किरियेचर को जलपरी या मरमेट के नाम से जाना जाता है मरमेट दो सब्दों से मिलकर बना होता है जिसमें मर का मतलब सागर और मेड का मतलब लर्की होता है पराचीन समय से ही जलपरी की चर्चा होते आ रही है प्राचीन समुंदरी या त्रियों ने इस किरियेचर को देखने का दावा किया है अब कुछ लोग सोच रहे होंगे कि जलपरी बास्ता में हमारे बीच है या नहीं दोस्तों आपको सिर्फ दो बात बताऊंगा जिसको सुनने के बाद आप रिसाइड करेंगे कि जलपरी हमारे बीच मौजूद हो सकती है या नहीं जैसे कि जलपरी को दिखाया जाता है कि इसका आधा सरीर मचली और आधा सरीर एक लर्की जैसा होता है जिसका लौजिक बिल्कुल गलत है क्योंकि आपको पता होगा कि समुद्र में नमक की मात्रा जादा होती है इसलिए किसी भी नॉर्मल इंसान का बॉड़ी पानी में जादा दिन तक नहीं रह सकता है और दूसरा लोजिक है कि जलपरी का आधा भाग लर्की जैसा होता है तो फिर वो पानी में सांस कैसे लेती होगी क्योंकि पानी में सांस लेने के लिए गिल्स की कर रही है खेर इसके बारे में तो बैग्यानिक आज नकल पता लगा ही लगी लेकिन आज मैं आपको कुछ ऐसी वीडियो क्लिप्स और कुछ ऐसी जगह के बारे में बताऊंगा जहां की घतना जलपरी के बारे में आपको सोचने पर मजबूर कर देगी किरीतियम इज्राइ केमरे निकालकर उस मुवमेंट को सूट करने लगा इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि समुन्दर के बीच एक जलपरी जैसे किरीयेचर है जो समुन्दर के बीच एक पत्थल पे बैठी हुई है इस वीडियो क्लिप को काफी दूर से सूट किया गया है इसलिए इतना कि पत्थल के पास जाने लगता है तभी आप साप देख सकते हैं कि वो किरीयेचर समुन्दर में छलांग लगा देता है उसके बाद इस वीडियो को यूटूब पे पबलिस किया गया और वो वीडियो काफी त्यजी से वाइरल होने लगी पर वो किरीयेचर क्या था आज तक क पराचिन लोग जानते थे इसी बज़ो से दिवारों पर पैंटिंग बना दिये ताकि आने वाला पिढ़ी इसके बारे में जान सके इस पैंटिंग में आप साप देख सकते हैं कि जो आकरिती बनी है वो बरतमान के जलपरी जैसे दिखती है इस पैंटिंग को इग्नोर नह पर कुछ मचुवारे मचली पकर रहे थे तभी मचुवारे की जाल में एक इंसानों जैसे दिखने वाला जीब फस गया इस जीब को जल से निकालने के बाद देखा गया तो वो बॉडी एक देथ बॉडी थी इस बॉडी के बारे में जब पुलीस को पता चला तो पुलीस ने प्रेंसिक जांच करवाई जांच के बाद पता चला कि ये कोई इंसान नहीं बल्कि एक समुंदरी जीब है जिसकी मिर्त्यू कुछ किन पहले हो चुकी है इस जीब को देखने के बाद साइन्टिस्ट को भी जल परी पे बिलिब होने लगा किरिस्टोफर कोलंबस सन 1493 जब बहुत सारी समुंदरी यात्राएं भी की इसलिए इनके बात को इगनोर नहीं कर सकते हैं इनका कहना था कि जब वो समुंदरी यात्रा कर रहे थे तो उनको एक पथल पर तीन औरत दिखी जो जलपरी जैसे दिखती थी जब इन्होंब ने नाओ को उसके करीब ले गए तो तीनों औरत ने समुंदर में छलांग लगा दी इन तीनों औरत का आधा सरीर इंसान और आधा सरीर मचली जैसे था इसके साथ साथ इनके नाव में सबार परतेक बैक्ती ने इस घटना को अपनी आँखों से देखा सी मरमेड मैक्सीको आप ये तस्बीर तो बहुत सारी वीडियो में देख चुके होंगे कुछ लोग इस तस्बीर में मौझूद जलपरी को फेक मानते हैं टो कुछ लोगों का कहना है ऐसा ही जलपरी मेक्सीको के समुंदर के पास मिली थी जिसका पूरा सिरिक गल चुका था। पर आप सोचते होंगे कि यह तस्बीर फेक है याँ तो दोस्तों में आपको बता दूँ ये तस्बीर बिल्कुल फेक है इस तस्वीर में एक मिर्त जलपरी को दिखाया गया है और ये इंटरनेट पे काफी ज्यादा वाइरल भी हुआ था जील लोगों ने इस तस्वीर को देखा वो जलपरी पर विश्वास कर लिए लेकिन ये जलपरी रियल नहीं है क्योंकि इस मॉडल को कर लिए ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके तो फिर एक नेक्स्ट धमाकेदार एपिसोड में मिलते हैं तब तक के लिए जय हिंद जय भारत